ਪਠਾਨਕੋਟ ਕੈਂਟ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਰਹੇਗਾ ਬੰਧੇ ਭਾਰਤ ਟਰੇਨ ਦਾ ਸਟਾਪੇਜ। ਨੂਰਪੁਰ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਵੀ ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਣਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿੱਕਾ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਕਈ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਇਸ ਦਾ ਹਿਮਾਚਲ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਭ ਹੋਵੇਗਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪਠਾਨਕੋਟ ਕੈਂਟ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਰੁਕਣ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਜਲਦੀ ਹੀ ਇੱਥੇ ਲੰਗਰ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਨਵੇਂ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਕਈ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਇਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਬੰਧੇ ਭਾਰਤ ਟ੍ਰੇਨ ਜੋ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਕਟੜਾ ਤੱਕ ਚੱਲੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਪਠਾਨਕੋਟ 'ਚ ਕੋਈ ਸਟਾਪੇਜ ਨਾ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਪਠਾਨਕੋਟ ਕੈਂਟ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਸਟਾਪੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਪਠਾਨਕੋਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਹਿਮਾਚਲ ਖੇਤਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਧੇ ਭਾਰਤ ਪਠਾਨਕੋਟ ਛਾਉਣੀ ਦੇ ਬੰਦ ਹੋਣ ਨਾਲ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪਠਾਨਕੋਟ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਣਾ ਸੀ, ਸਗੋਂ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅੱਜ ਹਲਕਾ ਨੂਰਪੁਰ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਰਣਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿੱਕਾ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਹਨ, ਜੋ ਕਿ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਬੰਧੇ ਭਾਰਤ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਪਠਾਨਕੋਟ ਕੈਂਟ ਵਿਖੇ ਸਟਾਪੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਜਲਦੀ ਹੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਇਹ ਰੁਕੇਗੀ ਅਤੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਕੈਂਟ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਰੁਕਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪਠਾਨਕੋਟ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਲਕਿ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਨੂਰਪੁਰ ਕਾਂਗੜਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਲਾਭ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਯੂਥ ਆਗੂ ਰਾਹੁਲ ਸਿੰਘ ਪਠਾਨੀਆ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿਸ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਹੈ।
एक आम कार्यकर्ता रणवीर सिंह निक्का पहली बार विधायक चुन के आया और गर्व से सीना चौड़ा इसलिए होता है कि हमने जो प्रस्ताव दिल्ली में जाकर चंद महीने पहले, दो तीन महीने पहले मैंने, मेरे साथ राहुल सिंह पठानिया जी, हमारे साथ डॉक्टर जनक जी विधायक हैं भरमौर से, डलहौजी से विधायक हैं डीएस ठाकुर जी, हमारे साथ हमारे पूर्व विधायक रहे हैं सुजानपुर से दिनेश सिंह बब्बू जी। हम सभी मिलकर वंदे भारत ट्रेन के लिए हमारे पास पठानकोट से होकर जो एक बड़ा जंक्शन है यहाँ पर, तो यहाँ पर ट्रेन नहीं रुक रही थी। यहाँ पर हमारा जिला कांगड़ा, जिला पठानकोट, जिला चंबा, जिला गुरदासपुर, चार डिस्ट्रिक्ट का जो मेन यहाँ पर जंक्शन है, तकरीबन हमारे नौजवान साथी आर्मी में हैं, फौजी चंबा से, कांगड़ा से।
बहुत से हमारे सेना में तैनात हैं और सबसे बड़ा कैंट यहाँ पर जो आर्मी का है, तो लोगों को आने जाने की सुविधा यहाँ पर मिले। हमारे लोगों ने बात करी कि हमें भी वंदे भारत में सफ़र करना है, हमारा भी टाइम बचे, हमने भी माता वैष्णो देवी के दर्शन करने जाना होता है, दिल्ली आना जाना होता है, तो हमें भी वंदे भारत ट्रेन की सुविधा मिलनी चाहिए। तो मैंने अपने साथियों के साथ मिलकर, राहुल सिंह पठानिया जी भी गए, सभी मिलकर माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी के साथ मिले। उनको हमने अपना प्रस्ताव दिया कि लोगों की ये डिमांड है, आप भी हिमाचल से संबंध रखते हैं और इतना बड़ा हब यहाँ पर है, यहाँ पर इतने लोग पूरे भारत का भ्रमण करते हैं, तो यहाँ पर स्टॉपेज चाहे दो मिनट का तीन मिनट का मिलना चाहिए और हमारे सेना में इतने नौजवान हैं, उनको भी यहाँ पर सुविधा मिलनी चाहिए। माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी को, माननीय बड़े भाई साहब अनुराग सिंह ठाकुर जी को हमने अपना प्रस्ताव दिया कि यहाँ पर ट्रेन रुकनी चाहिए। उनके माध्यम से हमने प्रयास किया और पिछले कल बड़ा खुशी का दिन था कि जब हमें वहाँ से फ़ोन आ रहा था, उन्होंने मैसेज किया कि ऐसे ऐसे जो आपका प्रस्ताव है वो स्वीकार हो गया, पठानकोट में भी लोगों को सुविधा वंदे भारत ट्रेन की मिलेगी। तो आज अपने साथियों के माध्यम से मैं बताना चाहता हूं कि हमारे पूरे पठानकोट जिला, गुरदासपुर जिला, हमारा जिला चंबा, जिला कांगड़ा के सभी लोगों तक ये सूचना पहुंच जाए कि ये खुशी का पल आपके सामने आने वाला है। केंद्रीय हमारी सरकार ने इसको मंजूर किया है, जहां पर स्टॉपेज होगा। तो उसी खुशी के नाते ये बात हर घर में पहुंचे, इसलिए मैंने आज आपको यहाँ पर बुलाया है, सादर आमंत्रित किया है कि उसका लाभ हमारे लोगों को मिले।